नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Prakash EDUTECH में। तो साथियों, UP scholarship 2022-23 गुड न्यूज़ ये है कि 30 दिसंबर तक इन सब की छात्रवृत्ति जो है वो आ जाएगी। अगर आपको भी छात्रवृत्ति चाहिए तो ऑनलाइन और ऑफलाइन करेक्शन को समझना होगा और इसके साथ साथ उसके रिगार्डिंग आपको प्रयास करना होगा, जो भी मैं आपको टिप देने वाला हूँ, जिससे कि आपको भी छात्रवृत्ति का लाभ मिल सके। सारा कुछ कवर करने वाला हूँ, वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगी, वीडियो अंत तक बने रहिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जो भी साथी चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब कर दें, थोड़ा सपोर्ट करें। बाकी का बदले में मैं आपको हर छोटी बड़ी खबर तो दे ही रहा हूँ। चलेगा इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको सारा तो यहाँ पे जो भी मेन हमारा मुद्दा है जिसके रिगार्डिंग हमने वीडियो को बनाया है वो तो कवर करेंगे ही करेंगे, लेकिन उससे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं कि छात्रवृत्ति के बहाने पूछा ओटीपी नकदी गायब, यानी कि ओटीपी पूछा और जो पैसा बेचारा छात्रवृत्ति के चक्कर में था उसका पैसा जो बचा था अकाउंट से वो भी झांसे से गायब हो चुका है, बत्तीस सौ रुपये। ये एक मामला जो है प्रदेश में सामने निकल के आया है, समझ गए आप लोग। तो थोड़ा अलर्ट रहिए, कोई O T P O T P share करने को कहे कुछ भी ऐसी फालतू की चीज़ें तो उनसे आप सावधान रहें, सतर्क रहें, समझ गए। चलिए बाकी का हम जानते हैं कि आप समझदार हैं, लेकिन फिर भी कई लोगों को बताना बेहद ज़रूरी है। एज इन्फ्लुएंसर के तौर पे ये दायित्व हो जाती है, जिम्मेदारी। यहाँ पे देखिए जावेद मुस्तफ़ा का एक ट्वीट उन्होंने किया है कि scholarship ऑनलाइन आवेदन का कल 26 दिसंबर अंतिम तिथि है, सभी छात्र समय रहते आवेदन कर दें क्योंकि इस बार अंतिम तारीख बढ़ने की उम्मीद बेहद कम है। बिल्कुल ये बात मैं आपके साथ शेयर करने वाला था कि जो भी छात्र फॉर्म नहीं भरे हैं या फिर डॉक्यूमेंट नहीं किए हैं फाइनल प्रिंट आउट, तो वो कर लें भाई, क्योंकि कल लास्ट डेट है। और ये भी जान लो कि अब डेट नहीं बढ़ेगी, जो भी डेट तीसरी चौथी बार बढ़ना था बढ़ चुका है, समझ गए। तो मेरा सभी छात्रों को नसीहत है, सलाह है कि छात्र अपना जो भी कार्य है उसको कर लें, अदरवाइज़ काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। और यहाँ पे बताया जा रहा है कि करेक्शन जो है वो जनवरी में मौका मिलेगा। तो किन छात्रों को, ये वही छात्र हैं जो अब तक फॉर्म भर रहे हैं, यानी कि जैसे 26 तारीख तक जो भरेंगे उनको जनवरी में करेक्शन का मौका मिलेगा, समझ गए। चलिए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कई सारे छात्रों का फॉर्म जो है वो डिस्ट्रिक्ट लेवल से रिजेक्ट भी होना शुरू हो चुका है। रीज़न क्या दिया जा रहा है, नॉन काउंसलिंग। तो अलग-अलग छात्रों का डेली बेसिस पे जो है इंस्टा पे मैसेज आ रहे हैं और आप भी फॉलो करके लिंक इन डिस्क्रिप्शन आप मैसेज कर सकते हो। बाकी का आपको यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन मैं देना चाहूँगा कि कई सारे छात्रों का फॉर्म रिजेक्ट हो चुका है और रिजेक्ट हो रहा है, वहीं कई सारे छात्रों का फॉर्म जो है वो वेरीफाई भी किया जा रहा है, समझ गए। तो अगर आप लोग चाहते हो कि आपको scholarship का लाभ मिले तो आपको भी समय रहते, यानी कि 30 तारीख के पहले, इसके पहले वाले वीडियो में अच्छे से बताया है कि 30 दिसंबर के पहले तक आपको हर हाल में आपका या तो फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा, यानी कि आपके फॉर्म का क्या करना है इसका निर्णय समाज कल्याण विभाग ले लेगा। तो आपको उससे पहले कि इससे पहले कि समाज कल्याण विभाग आपका निर्णय ले, आपको अपने फॉर्म के रिगार्डिंग जो भी डिसीजन है उसको कंफर्म करना है। आप अगर अपने कॉलेज में डॉक्यूमेंट जमा कर पा रहे हो, कॉलेज वाले ले रहे हैं, आगे काम कर रहे हैं तो ठीक, वरना आप डी डब्ल्यू ऑफिस चले जाओ और जाके वहाँ सुधरवा लो, क्योंकि ये सोचोगे कि जनवरी में ऑफलाइन करेक्शन होगा, ऑनलाइन सॉरी।
तो ऑनलाइन करेक्शन के चक्कर में रहोगे तो फिर इधर पता चला रिजेक्ट हो गया, उधर 28 तारीख से छात्रवृत्ति भेजी जाएगी तो कहीं का कुछ नहीं होगा। बाकी ये कोई ऐसा नहीं है, कई सारे छात्र कह रहे थे सर 10 जनवरी से भेजा जाएगा। देखिए 10 जनवरी को भी भेजा जाएगा, 28 को भी भेजा जाएगा, 30 को भी भेजा जाएगा, ये कंटिन्यू प्रोसेस चलता रहेगा। जिस क्रम में छात्रों का फॉर्म वेरीफाई हुआ है उसी क्रम में छात्रों को छात्रवृत्ति का लाभ भी मिलता रहेगा। समझ गए? चलिए ये सारी चीज़ें हो गई। चलिए आगे की इन्फॉर्मेशन पे। तो देखो जैसे कई सारे छात्रों का
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको सिंपली क्रोम पर या फिर गूगल पे क्या सर्च करना है, बोर्ड्स एग्ज़ाम सर्च करके जब आ जाओगे ना तो पहला वाला जो इंटरफेस दिख रहा है यहाँ पे, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो इस पर जब हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप लोग देखो क्या आ रहा है, UP scholarship status 2022-23। भले यहाँ पे UP scholarship status लिखा आ रहा है, मगर यहाँ से साथियों आप अपना जो पेमेंट है उसको भी चेकआउट कर सकते हैं और अपना पैसा भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे UP scholarship status 2022-23 पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि आप लोग के सामने कई सारे यहाँ पे आर्टिकल लिखा हुआ, तो इसको इंपॉर्टेंट है, टाइम हो तो पढ़ लेना। बाकी फ्रेश रिन्यूअल जो सा भी आपका कैटेगरी है आप अपना पैसा चेकआउट कर सकते हो। मगर जब बात होगी पैसा चेक करने की तो उमंग ऐप जो है वो यहाँ पे लिंक डायरेक्ट दिया हुआ है, तो आप यहाँ पे क्लिक करो और अपना पैसा जो है उसको चेकआउट कर सकते हो। तो यहाँ पे जैसे हम क्लिक करते हैं कुछ इस प्रकार का इंटरफेस, जैसे कि आपको जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है वो और आपको जो एम पिन है उसको लॉगिन करके अपना चेकआउट कर लेना है। एम पिन नहीं बना है तो आपको यहाँ पे रजिस्टर हेयर पे क्लिक करके आपको रजिस्टर करना है, उसके बाद चेकआउट करना है। दूसरा तरीका PFMS, तीसरा बैंक में जाओ, खुद ही विजिट करके सारा डाटा जो है उसको चेकआउट कर सकते हो। आई होप सारी चीज़ें आपके समझ में आ
जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो कि कई सारे छात्रों का फॉर्म पेंडिंग पड़ा है, तो पेंडिंग वाले छात्रों को उतना हताश होने की ज़रूरत नहीं है। इनका फॉर्म जैसे ही डिस्ट्रिक्ट के नज़र में आता है DWO अधिकारियों के या फिर कॉलेज का जो भी कर्मचारी है जो काम को करवा रहा है, अगर सबका डाटा एक साथ भेजेगा तभी वो वेरीफाई करेंगे, किसी का सिंगल पर्सनली तो करेंगे नहीं। तो अगर कुछ इस प्रकार से आप लोग का भी फॉर्म जो है वो पहुँच रहा है तो फॉर्म वेरीफाई हो जाएगा, निश्चिंत रहो। जैसे आज 25 हो गए, कल 26, कल से लेके 29 तारीख तक ताबड़तोड़ फॉर्म वेरीफाई होंगे। वहीं कुछ छात्रों का फॉर्म भी रिजेक्ट होगा। तो आप लोग इंस्टाग्राम पे जानकारी दे सकते हो। बाकी अगर कोई नज़दीकी DWO ऑफिस जा रहा है तो छात्र इंस्टाग्राम पे मुझे इन्फॉर्म कर देते हैं, तो जो भी जाए बता दिया करो, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुँचा सकूँ, क्योंकि मैं डिस्ट्रिक्ट वाइज बताता हूँ ना कि हाँ ये इस डिस्ट्रिक्ट के अधिकारी से मुझे ये अपडेट मिल रही है, समझ गए। तो आप लोग अगर जा रहे हो तो ये काम करो, बाकी का वीडियो को लाइक कर दो। चलिए अब हम बात करते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन करेक्शन कैसे करना है। देखिए ऑनलाइन करेक्शन में क्या होता है कि आपके लिए पोर्टल ओपन होता है, उसमें आप खुद करेक्शन कर सकते हो, मगर ऑफलाइन करेक्शन काफ़ी अच्छा होता है और कई सालों से पहले यही प्रथा था, ऑनलाइन तो अब आया, पहले भी यही होता था कि आपका डाटा ऑफलाइन तरीके से कॉलेज में सबमिट किया जाता था, आप DWO ऑफिस एप्लीकेशन लिख के डाटा सबमिट करते थे, बाद में DWO वाले उस चीज़ का ऑनलाइन ऑफलाइन जैसे भी था वो अपना करेक्शन वेरीफाई करके छात्रों का फॉर्म वेरीफाई करते थे और बाद में उनको छात्रवृत्ति का लाभ मिलता था। तो ये बेहद ज़रूरी हो जाता है कि ऑनलाइन के चक्कर में ना पड़े। जब भी ऑनलाइन का पोर्टल ओपन होगा सबसे पहले वीडियो के माध्यम से मेरा पूरा प्रयास रहेगा कि आपको इन्फॉर्मेशन दी जाए और ये बताने की ज़रूरत नहीं कि one of the most authentic channel है आपका यूपी scholarship के फील्ड में Prakash EDUTECH, तो आप इनके साथ जुड़ जाएं। हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो जुड़ें और दोस्तों में भी शेयर करें, उनसे भी जुड़ने को कहें, समझ गए। चलिए बाकी काम जल्दी मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, वंदे मातरम।